नमस्कार दोस्तों, उत्तर प्रदेश के बाहुबली नेता शेरे पूर्वांचल पूर्व सांसद उमाकांत यादव के समर्थकों के लिए बड़ी खुशखबरी आई है। पूर्व सांसद उमाकांत यादव को जमानत मंजूर कर लिया गया है। अब उन्हें रिहा करने का आदेश दिया गया है। इलाहाबाद हाई कोर्ट ने बाहुबली पूर्व सांसद उमाकांत यादव की जमानत अर्जी को स्वीकार करते हुए उनको जमानत रिहा करने का आदेश दे दिया है। उमाकांत यादव के खिलाफ जौनपुर के सीआरपी शाहगंज थाने में हत्या व हत्या के प्रयास करने पर मारपीट सहित कई धाराओं में उनके ऊपर मुकदमा दर्ज है। इस मुकदमे को विचारण special court MP MLA Allahabad में चल रहा है। मुकदमे में हाजिर न होने पर स्पेशल कोर्ट ने बाहुबली पूर्व सांसद उमाकांत यादव की जमानत रद्द कर दी थी। इसके बाद से वह नैनी जेल में बंद हैं। स्पेशल कोर्ट से जमानत अर्जी न मंजूर होने के बाद उन्हें कोर्ट में अर्जी दाखिल कर जमानत की मांग की थी। आपको बता दें कि उन्नीस सौ पंचानवे में दर्ज इस मुकदमे में हाई कोर्ट ने बाहुबली पूर्व सांसद उमाकांत यादव को उन्नीस सौ सत्तानवे में जमानत दे दी थी, लेकिन इसके बाद तेईस वर्षों तक वह जमानत पर रहे। इस दौरान मुकदमे में गवाही व साक्ष्य दर्ज हो चुके हैं। अभियुक्त का बयान दर्ज किए जाने के स्तर पर पूर्व सांसद उमाकांत यादव कई तारीखों पर अदालत नहीं पहुंचे, जिस पर कोर्ट ने उनको मिली जमानत रद्द कर दी थी। इसके बाद 13 मार्च 2020 को उनको फिर से जमानत देने की अर्जी दी गई। जमानत अर्जी पर सुनवाई कर रहे न्यायमूर्ति एच डी सिंह ने कहा कि अभियुक्त 23 वर्षों तक जमानत पर रहा। मौजूदा हालात को देखते हुए यह इन परिस्थितियों में कोर्ट की जमानत का आधार पाते हुए जमानत अर्जी मंजूर कर ली गई है। कोर्ट ने उन पर जमानत पर रहने के नियमों का पालन करने की शर्त भी लगाई है। आपको बता दें कि अब Bahubali umakant yadav को रिहा करने का आदेश दे दिया गया है, जिससे उनके समर्थक काफ़ी खुश हैं। दोस्तों, अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को हमारे सब्सक्राइब कर लें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।